ये देखिए दोस्तों, दही बड़ा यहाँ पर कितना सॉफ्ट बना है और आप इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो आज हम ये सुपर सॉफ्ट दही बड़ा घर में तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मेरे साथ बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी दही बड़े को।
उड़द दाल के दही वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो cup बिना छिलके वाली उड़द की दाल ली है और ये जो दाल है आपको बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाएगी। और इस दाल को साफ पानी से धो के लगभग दो ग्लास पानी डालकर रात भर भीगने के लिए रख देना है। मैंने यहाँ पर दाल को लगभग सात से आठ घंटे के लिए भीगने की रखा था। ये जो दाल है अपनी क्वांटिटी की डबल हो गई है और काफ़ी अच्छे से फूल गई है। और अब हमें यहाँ पर दाल में से निकाल देना है पानी को और पानी निकालने के बाद दाल को इस तरीके से एक छलनी पर रख देना है। और अब लेंगे हम एक ग्राइंडिंग जार और जार में डालेंगे अपनी धुली हुई उड़द की दाल। हमें यहाँ पर जार को पूरा नहीं भरना है, आधा भरना है और इसको करेंगे हम बारीक ग्राइंड। तो यहाँ पर मैंने एक बार मिक्सी चलाई और ये देखिए दाल यहाँ पर दरदरी पिस गई है। तो अब मैंने यहाँ पर डाल दिया है लगभग आधा cup पानी और पानी डालने के बाद दाल को हम फिर से अच्छे से चलाएंगे। ये जो उड़द की दाल होती है थोड़ी चिकनी होती है, जिस कारण इसको पीसने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ये देखिए दाल यहाँ पर हमारी पिस गई है और पिसने के बाद इसको निकाल लेंगे हम एक बाउल में। सारी दाल यहाँ पर हमारी पिस गई है और ये देखिए एकदम स्मूथ और थिक बैटर बनके हो गया है तैयार। अब हम डालेंगे दाल में लगभग आधा चम्मच Hing, आधा चम्मच नमक और दाल को घुमाते हुए चम्मच की मदद से लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटना है। तो पाँच मिनट हो गए हैं और दाल यहाँ पर हमारी फिट गई है। तो चलिए दाल को हम चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल में पानी और उस पानी में डालेंगे हम फिटी हुई दाल का छोटा सा इस तरीके का मिक्सचर। अगर ये मिक्सचर पानी में डूब जाता तो इसका मतलब है आपको दाल को और फेंटना पड़ेगा। और ये जो मिक्सचर है ये तैर रहा है, इसका मतलब है दाल यहाँ पर हमारी एकदम परफेक्ट तरीके से फिटी हुई है। मैंने एक कढ़ाई में आधा लीटर तेल को कर लिया है अच्छे से गरम और अब हम करेंगे हाथों को पानी से ग्रीस और ग्रीस करने से ये जो दाल है हाथों में चिपकती नहीं है। और लेंगे यहाँ पर हम दाल का छोटा सा पोर्शन और इस पोर्शन को डाल देंगे हम गरम गरम कढ़ाई में। और इन बड़ों को हमें यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है। तो इन बड़ों को फ्राई होने में लगभग पाँच से छः मिनट लगते हैं और पाँच से छः मिनट में बड़े अच्छे से सुनहरे हो जाते हैं। ये देखिए बड़ों का यहाँ पर कलर चेंज हो गया है। तो इनको निकाल लेंगे हम तेल से बाहर और इनको करेंगे हम एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र। और इसी तरीके से सारे बड़ों को कर लेंगे हम फ्राई। अब लिया है यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा पतीला और उसमें डालेंगे दो ग्लास पानी।
तो हमें यहाँ पर इस पानी को उबालना नहीं है, हल्का सा गर्म करना है। पानी यहाँ पर हमारा गर्म हो गया है तो गैस को कर देंगे हम बंद और इस गरम गरम पानी में डाल देंगे हम तैयार किए हुए बड़े। और अब हमें इन बड़ों को पाँच मिनट तक ढक के इसी तरीके से पानी में छोड़ देना है। तो जब तक बड़े हमारे फूल रहे हैं, हम अपना दही तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक बाउल में डाली है मैंने एक कप चीनी और डालेंगे दो पैकेट दही। और अगर आप ग्राम के हिसाब से देखेंगे तो मैंने 400 ग्राम यहाँ पर दही लिया है। दही हमें खट्टा नहीं लेना है, ताज़ा लेना है। यहाँ पर मैंने बाज़ार का दही लिया है, आप चाहें तो घर का जमा हुआ दही भी ले सकते हैं। और अब हमें यहाँ पर चम्मच की मदद से इस तरीके से दही में चीनी को अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए चीनी यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गई है और एकदम स्मूथ दही बन के तैयार हो गया है। पाँच मिनट हो गए हैं और अब तैयार करेंगे हम बड़ों की प्लेटिंग, जिसके लिए बड़ों में से जो एक्सेस वाटर है हाथों की मदद से दबाते उसको हम निकाल देंगे। मैं यहाँ पर ये चार बड़ों की प्लेटिंग कर रही हूँ और इन बड़ों के ऊपर डालेंगे हम खूब सारा तैयार किया हुआ दही। दही में तो कंजूसी बिल्कुल ना करें, खूब भर भर के दही डालें, क्योंकि जो दही बड़ों का टेस्ट है दही की वजह से ही डबल हो जाता है। और अब डालेंगे हम लगभग आधा आधा चम्मच खट्टी मीठी इमली की चटनी। इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और डालेंगे थोड़ी थोड़ी सी हरी धनिया की चटनी, एक एक चुटकी नमक और एक एक चुटकी सारे बड़ों पर डालेंगे हम भुना हुआ जीरा पाउडर और एक एक चुटकी डालेंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। ये हो गए हैं दही बड़े हमारे खाने के लिए तैयार। एक बड़े को मैं आपको काट के दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी है ये।
तो कैसी लगी आपको मेरे ये दही बड़ों की रेसिपी? इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना एक कमेंट कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर शेयर करें। जुड़े रहिए आप मेरे साथ, मैं ऐसी नई नई रेसिपी लाती रहूँगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।